दिव्यांगों द्वारा मिस्टर एंड मिसेज एक शो होने वाला है। उसमें एक जो दिव्यांग है वो कमेंटेटर की किरदार निभाने वाले हैं। आइए हम उनसे ही जानते हैं कि ये जो शो होने वाला है मिस्टर एंड मिसेस, उसमें इनकी जो इन्होंने किरदार जो निभाया है हम उन्हीं से जानेंगे। क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम सुरेंद्र है। बेसिकली मैं इस शो में मतलब एंकरिंग का काम करने वाला हूँ। जैसे वैसे तो मैं क्रिकेट कमेंट्री वगैरह करता हूँ। जैसे कि कहीं ऑर्डर रहा तो मैं जाता हूँ। इस शो में एज अ एंकर मैं जुड़ा हूँ और डेढ़ साल से सनी सर के साथ काम करते हुए बहुत अच्छा महसूस होता है। जैसा कि अगर कुछ अगर अपने जो छोटे मोटे वर्ड्स रहते हैं इंग्लिश के, क्योंकि अपन प्रोफेशनली मतलब इंग्लिश मैन तो है नहीं, तो बहुत सारे जगह पे उन जो मेरे वो फ्लॉस फॉल्स वगैरह रहते हैं तो उन्होंने सुधार सुधार के अब मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ ताकि इस शो की एंकरिंग वगैरह कर सकूँ। तो देखते हैं सर क्या हो सकता है।
ये किस प्रकार की कमेंट्री रहेगी आपकी? जो क्रिकेट में हम देखते हैं कि एक कमेंटेटर होता है, जब जैसी एक गेंद डालते हैं तो कमेंट्री करता है, तो आप कैसी किस प्रकार से कमेंट्री करोगे?
देखिए सर, इसमें कैसा होता है ना कि अगर अगर मैं कहीं गया हूँ ऑर्डर क्रिकेट कमेंट्री के ऑर्डर के लिए, तो मैं बेसिकली मेरे साथ एक गाइड लेके जाता हूँ। तो
Ball going like a tracer bullet, can you show your talent? एक बॉल में छह रन चाहिए और रवि शास्त्री कमेंट्री कर रहे हैं और सचिन तेंदुलकर इस बार।
किस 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 प्रकार से करोगे आप?
बताइए।
आ, सर देखिए उसमें जैसा इंडिया को एक बॉल में छह रन चाहिए, शोएब अख्तर बॉलिंग कर रहा है, सहवाग स्ट्राइक पर।
फायर।
अभी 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 मान के चलो कि आखिरी ओवर है और आखिरी ओवर इन, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की मैच चालू है और छः यानी छः बॉल में बारह रन चाहिए, यानी बारह रन आवश्यक है और छह बॉल गेंद बाकी है, तो ऐसे में कैसी कमेंट्री दोगे आप?
So India is India need 12 more runs to win now. Last over of this uh, 58 over, Brett Lee will start the proceeding and Sachin Tendulkar and Virendra Sehwag is uh, still uh, is the India's biggest hope. First delivery, right arm round the wicket from Brett Lee to Sachin Tendulkar. Short pitch delivery, good delivery, but equally good played from the Sachin Tendulkar. In
अब मैं आपको रुकूंगा, आपको यहाँ रुकूंगा। अब मैच की सिर्फ आखिरी गेंद बाकी है और आखिरी गेंद में छह रन बाकी है, जीतने के लिए छह रन बाकी है, तो क्या बताओगे अभी?
And now last ball of this inning, India needs six more runs to win. Brett Lee on the charge. Sehwag will face the last delivery. Right arm round the wicket. Fast delivery and equally good played from the Sehwag. Dances down the track. Smashed. What a shot. Six more. That is out of the ground and India has won this match. What a sensational batting from Sehwag and Sachin.
क्या बताओगे, इंडिया ने मैच जीत लिया है, इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच था और बहुत ही बहुत ही अच्छी कमेंट्री आपने की है। इंडिया ने मैच जीत लिया है, आखिरी बॉल पे एक छक्का मार के इंडिया ने मैच जीत लिया है। और क्या बताओगे कि इस ये रोमांचक मैच हुई है और आपने रोमांचक कमेंट्री की है, क्या बताओगे?
Uh, I will just say that the big, big thank you to all of you viewers that here they, they just hear my commentary and they just like my commentary. And this is the biggest uh, thing for uh, our team that we have just uh, we won this match quite comfortably. And what a fantastic piece of game and what a great batting from Sachin and Sehwag and increase victory against Australia. It, it's always feel very, very good.
और भी हमारे साथ में दिव्यांग कलाकार है जो मेकअप कलाकार है आप अ, हम उनसे भी प- कुछ अ, उन्हीं के वो जो मेकअप कलाकार को जो मेकअप करने वाले हैं उनके बारे में हम जानकारी लेंगे। क्या बताओगे?
अ, सर मैं हाँ सर अ, मेरा नाम शीतल नागाड़े है और मैं ब्यूटिशियन हूँ।
क्या नाम है? सबसे पहले नाम बताओ।
जब से अ, सर ने अ, क्लास ली थी ऑनलाइन तब से मैं सर से जुड़ी हूँ और ऑनलाइन क्लास लेने के बाद सर ने ऑफलाइन क्लास ली थी। तब से ऑनलाइन क्लास लेने के बाद मैं सीखी भी और अभी अर्न भी कर रही हूँ अभी कमा भी रही हूँ जब से।
मिस्टर एंड मिसेस जो इन- स्वदेशी इंडिया जो कार्यक्रम है जो प्रोग्राम होने वाला है उसमें आपका क्या रोल है?
मेरा मेकअप मतलब जो मॉडल्स आएंगी जो मॉडल्स कैटॉक करेंगी उसका मेकअप मैं करने वाली हूँ।
वेरी गुड बहुत बढ़िया। जो mister and Mrs India Swadesh India में जो क- ये प्रोग्राम होने वाला है उनमें जो आर्टिस्ट आएंगे उनके मेकअप ये करेंगे। और भी हमारे साथ में और दिव्यांग है हम उनसे भी चर्चा करेंगे कि वो, वो क्या किरदार निभाने वाले हैं इस शो में। क्या नाम है आपका?
आ, मैं मंजूषा धानोरकर हूँ और मैं एक हाउस वाइफ हूँ। मुझे एक ई रिक्शा मिली है महानगर पालिका से तो मैं ई रिक्शा चलाती हूँ और अपना कामकाज करती हूँ।
हमारे शो में सर
आ, ये ये जो mister and Mrs India Swadesh India जो शो होने वाला है इसमें आपका क्या किरदार निभाने वाले हो?
अब सर वो सनी सर से को,
मैं सर इस बार हर, हर बार क्या होता है मैं मैं आपको हर बार क्या होता है सर बड़ी बड़ी ऑडी कारें लाई जाती हैं सेलिब्रिटी को लाने के लिए।
क्या क्या किरदार
इस बार जब सेलिब्रिटी मतलब एयरपोर्ट आएंगे वो एक ई रिक्शा से आएंगे।
आ, यानी आप ई रिक्शा से जो सेलिब्रिटी आने वाले हैं इस शो में उनको ई रिक्शा से आप अ, उस अ, यानी जहाँ प्रोग्राम होने वाला है वहां तक के लेके जाओगे?
हाँ सर।
यानी एयरपोर्ट से आप अ,
आ, स्टॉप तक।
और, और जितने भी आते जाएंगे हमारे गेस्ट उनको लेके आएंगे।
अच्छा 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 अच्छा।
हमारे बीच में ये ताई भी मौजूद है।
हाँ हमारे बीच में और एक अ, दिव्यांग ताई मौजूद है वो भी मेकअप आर्टिस्ट है। क्या बताओगे आप? क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मेघा कोलते है। मैं पंद्रह साल से ब्यूटिशियन हूँ, लेकिन हमारा क्लासेस ऑफलाइन सर ने चालू किए थे। अभी वो क्लासेस जब हम जब फ़ी उनकी पूछी तो बहुत पैसे थे, लेकिन हमारे सर ने हमारे लिए ख़ास हमारे लिए उन्होंने मेकअप आर्टिस्ट का क्लास चालू किया था। इसलिए अभी हम सनी सर से जुड़े हुए हैं। लेकिन अभी उनके शो में हम मेकअप आर्टिस्ट का काम करने वाले हैं।
तो ये अ, और भी हमारे साथ में और दिव्यांग है हम उनसे भी बातचीत करेंगे कि वो इस शो में क्या किरदार निभाने वाला है। क्या नाम है आपका?
नमस्ते मेरा नाम मनोहर पाटिल है।
और मैं एक बहुत मतलब मसाजिस्ट हूँ full body oil massage therapist हूँ।
तो ये जो शो होने वाला है mister and Mrs Swadesh India जो शो होने वाला है, इसमें आपकी क्या भूमिका है?
मेरी ये भूमिका है कि जो भी गेस्ट आएँगे वीआईपी अगर उनकी कोई थकावट हुई या कुछ हुई तो उनको या किसी मतलब थकावट के कारण से या कोई प्रोफेशनल कारण से मसाज की सर्विस मेरी तरफ से दी जाएँगी।
तो ये हमारे बीच थे मिस्टर एंड मिसेस इंडी स्वदेश इंडिया जो शो आने वाला है आ, कुछ महीने बाकी है उसमें वो शो आने वाला है वो Nagpur में होने वाला है। उसमें बड़े बड़े जो सेलिब्रिटी है दिव्यांग सेलिब्रिटी भी आएँगे और जो बड़े सेलिब्रिटी है वो भी आने वाले हैं और उनके उनकी सेवा में ये दिव्यांग लग, जो युवा है और वो लग, लगने वाले हैं उनकी सेवा में रहेंगे सेलिब्रिटी के। तो आप देखते रहिए I B M T V nine news W H news. हाँ हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें आइकॉन बेल बटन दबाना न भूले। धन्यवाद नमस्कार।